नमस्कार दोस्तों, आप सबका आप सभी के चैनल SK plumbingworks में स्वागत है। दोस्तों, अभी तक आपने अपने ही चैनल SK plumbingworks को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाइए, नीचे लाल कलर का बटन है उसे दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और जो साइड में बेल आइकन है उसे दबाना बिल्कुल नहीं भूलिएगा, जिससे नई वीडियो आने पर सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले। दोस्तों, आज मैं फिर से आप लोग के बीच में एक प्लम्बिंग का नया वीडियो लेकर आया हूँ। जी हाँ दोस्तों, आप लोग थंबनेल में देख के तो समझ ही गए होंगे कि आज मैं किस टॉपिक पे बात करने वाला हूँ। तो दोस्तों, मेरे एक नए वीडियो पे एक प्लम्बर भाई ने मुझसे एक सवाल पूछा था। प्लम्बर भाई का यह सवाल था कि जो हम diverter बिठाते हैं दीवार में, उसमें एक गर्म पानी का कनेक्शन होता है, एक ठंडे पानी का कनेक्शन किया जाता है। तो प्लम्बर भाई का यह सवाल था कि क्या हम गर्म पानी की इनलेट की जगह हम वहां पे ठंडे पानी का कनेक्शन कर सकते हैं क्या? तो दोस्तों, आज का जो वीडियो है इसी टॉपिक पे है, तो वीडियो को पूरा देखना। आज का टॉपिक बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। वीडियो अच्छे लगे तो ज्यादा से ज्यादा शेयर करना दोस्तों। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों, जब हम diverter कंसील फिटिंग में बिठाते हैं तो दोस्तों diverter के लेफ्ट साइड में एच लिखा होता है, एच मीन्स हॉट, वहां पे अपने को गर्म पानी का कनेक्शन करना होता है। और राइट साइड में सी लिखा होता है, जो कि ठंडे पानी का कनेक्शन वहां पे करना होता है। तो दोस्तों, प्लम्बर भाई के सवाल के हिसाब से जो गर्म पानी का कनेक्शन होता है वहां पे उनको ठंडे पानी का कनेक्शन करने का ऐसा उनका सवाल है। तो दोस्तों, अगर आप उस diverter में गर्म पानी की जगह ठंडे पानी का कनेक्शन कर देंगे और ठंडे पानी की जगह गर्म पानी का कनेक्शन कर देंगे तो उसमें दोस्तों आपको गर्म ठंडा दोनों पानी तो मिलेगा, पर जो सिस्टम है वह पूरा उल्टा हो जाएगा। वह सिस्टम उल्टा क्यों हो जाएगा उसके बारे में मैं आपको बताता हूं। जब दोस्तों आप जब फिटिंग इस तरह से कर देंगे, गर्म में ठंडा और ठंडे में गर्म, तो जब आप प्लेट लगाएंगे, इसका जो अपर पार्ट होता है वो प्लेट होता है, जब आप उसका इंस्टॉलेशन करेंगे तो कुछ प्लेट होते हैं उसमें उसके जो नॉब होते हैं ऑपरेटिंग सिस्टम के, तो उसमें आपको लेफ्ट साइड में एच लिखा होता है और राइट साइड में सी लिखा होता है। एच मीन्स हॉट और सी मीन्स कोल्ड। और दोस्तों किसी किसी अपर प्लेट के नॉब पे लेफ्ट साइड में रेड कलर की मार्किंग होती है और राइट साइड में ब्लू कलर की मार्किंग होती है। जो रेड कलर की मार्किंग होती है वह गर्म पानी दर्शाता है और जो ब्लू कलर की मार्किंग होती है राइट साइड में वह ठंडा पानी दर्शाता है। वहीं दोस्तों कुछ कुछ प्लेट में जो नॉब होते हैं, उसमें दोस्तों प्लस और माइनस का सिंबल होता है। लेफ़्ट साइड में प्लस और राइट साइड में माइनस का टेम्परेचर का सिंबल होता है। तो जब लेफ़्ट साइड में करेंगे तो गर्म पानी आएगा और राइट साइड में करेंगे तो ठंडा पानी आएगा। इस तरह से प्लेट में सिंबल दिए जाते हैं। तो दोस्तों, अगर जब कस्टमर इस तरह से ऑपरेट करेगा, जैसे आपने गर्म में ठंडा और ठंडे में गर्म पानी का कनेक्शन कर दिया तो जब अपर प्लेट के हिसाब से जब पार्टी उसको ऑपरेट करेगा तो पूरा उल्टा ही पानी आएगा। जैसे वो गर्म की तरफ़ ऑपरेट करेगा तो ठंडा पानी आएगा और ठंडे की तरफ़ ऑपरेट करेगा तो गर्म पानी आएगा। दोस्तों, इस तरह से आपको फिटिंग बिल्कुल भी नहीं करना है। उम्मीद है दोस्तों आपको पूरा समझ में आ गया होगा। इसी के बारे में मुझे आपको बताना था। अगर वीडियो अच्छी लगी होगी तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। इसी तरह फिर से आपसे नई वीडियो में मुलाकात होगी। तब तक के लिए धन्यवाद।